Hello, welcome back to our channel Dual Cracker. हम चैप्टर नंबर टू स्टार्ट कर चुके हैं अपना, जिसमें हमने टू सीरीज़ ऑलरेडी कंप्लीट कर चुकी है। हम सीरीज़ थ्री करने जा रहे हैं। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है what do all acids and all bases have in common. क्या ये सब जो एसिड और Base है क्या वो सब में हर एक उसमें कॉमन होते हैं? We have seen that all acids have similar chemical properties. हमने देखा है कि जो एसिड है उनकी सबकी क्या है, केमिकल प्रॉपर्टी एक जैसी है। What led to this similarity in properties? We saw in activity 2.3 that all acid generate, हमने देखो पढ़ा है एक्टिविटी में कि जितने भी एसिड्स हैं वो कौन सी गैस इवॉल्व करते हैं, that evolve hydrogen gas on reacting with metal. So hydrogen seems to be common to all acids. Question जो है हमारा यहाँ से फॉर्म होगा कि all acid generate which gas, तो जो हमारा आंसर होगा वो कौन सा होगा, हाइड्रोजन गैस। ये वाला क्वेश्चन यहाँ से फॉर्म होगा हमारा, generate hydrogen gas on reacting with metals. ठीक है, it is common to all acid, अभी तक जो हमने देखा उसमें। अब एक्टिविटी 2.8 कर रहे हैं जिसमें हमने लिया है सॉल्यूशन किसका, ग्लूकोज का, अल्कोहल का और एच सी एल का और सल्फ्यूरिक Acid एक्सेट्रा, जिसमें हमने टू नेल्स को फिक्स कर दिया है और कितने एम एल का भी कर लिया है, हंड्रेड एम एल का। उनको जो है दो टर्मिनल पर कनेक्ट कर दिया है नेल्स को, टर्मिनल वन एंड टर्मिनल टू, जो एक बैटरी की तरह फॉर्म होगा, एक स्विच बनाएगा जिसमें सिक्स वोल्ट की बैटरी है, बल्ब है और एक स्विच है, जो हमें फिगर 2.3 में शोन हो रहा है। देखो यहाँ पर ये बैटरी है सिक्स वोल्ट की, ये बल्ब है और ये स्विच है और ये इसकी नेल है। ठीक है, now pour some dilute H C L in the beaker. Beaker में सबसे पहले क्या किया है, डाइल्यूट एच सी एल। ठीक है, कंसनट्रेटेड होता है, एक डाइल्यूट है। ठीक है, डाइल्यूट वाला किया है। Repeat this dilute sulphuric Acid, इसको रिपीट करते रहो। What do you observe, और आप क्या करोगे, switch on the current, current जो है आप पास करा दो इसमें से। आप क्या ऑब्जर्व करोगे, इस एक्सपेरिमेंट को बार बार जो है रिपीट करते रहो, पहले ग्लूकोज के साथ, फिर अल्कोहल के साथ, अब एच सी एल के साथ कर रहे हो, उसके बाद में हम किसके साथ करेंगे, सल्फ्यूरिक Acid के साथ। आप इसको इन सभी सॉल्यूशंस के साथ में करोगे तो उसके बाद में आप देखना कि क्या बल्ब जो है किन केसेस में जो है बल्ब ग्लो कर रहा है। ठीक है, what will you observe, the bulb will start glowing in case of acids. हम ऑब्जर्व करेंगे कि जो है एसिड के केस में बल्ब क्या करने लग गया, ग्लो करने लग गया। But you will observe that glucose and alcohol solution do not conduct electricity. जब हमने ग्लूकोज या अल्कोहल को पास में हमने करंट पास कराया तो बल्ब जो है ग्लो नहीं कर रहा था। Glowing of the bulb indicate that there is a flow of electric current. अगर उस सॉल्यूशन के अंदर बल्ब ग्लो कर रहा है तो इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब ये है कि इलेक्ट्रिक करंट क्या हो रहा है, उसमें से पास हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, करंट पास हो रहा है, तभी तो वो बल्ब जो है ग्लो करेगा।
हम घर में अगर बल्ब ऑन करते हैं, सपोज करो लाइट नहीं है हमारे पास में, तो वो बल्ब ऑन ही नहीं होगा, ग्लो ही नहीं होगा। तो इसका मतलब क्या है, उसके अंदर क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रिक करंट होना चाहिए। दैट मीन्स कि ग्लूकोज और अल्कोहल सॉल्यूशन में क्या नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं। Glowing of bulb indicate that there is a flow of electric current. आपसे जो है यहाँ से क्वेश्चन फॉर्म होगा कि बताओ ग्लूकोज, जब ग्लूकोज होगा तो उसमें या अल्कोहल में क्या वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं या नहीं करते हैं, जो एमसीक्यू की फॉर्म में आपसे यहाँ से क्वेश्चन फॉर्म होगा। The electric current is carried through the solution of ions. ठीक है, जो इलेक्ट्रिक करंट होते हैं उसमें क्या होता है, आयंस होते हैं। जैसे हम प्लस माइनस जो है मेटल नॉन मेटल के अंदर पढ़ेंगे। Since the cation present in acids, cation का मतलब होता है जैसे प्लस चार्ज हो, जैसे एसिड्स के अंदर कौन से होते हैं, एच प्लस आयंस होते हैं। This suggest that acids produce hydrogen ions. ठीक है, H plus aqueous in solution which are responsible for their acidic property. Question यहाँ से भी फॉर्म होगा कि जो कैटायन है अगर वो एसिड्स के अंदर प्रेजेंट है तो कोई कौन से जो, जो कैटायन है वो किसके अंदर प्रेजेंट है, एसिड्स के अंदर। ठीक है, तो पूछा जाएगा एसिड्स के अंदर कैटायन है, एनायन है। ठीक है, इस टाइप से क्वेश्चन जो है फॉर्म होगा। तो कौन से होते हैं, H plus ions which are responsible for their acidic property, जिसके कारण उनकी प्रॉपर्टी क्या हो जाती है, एसिडिक हो जाती है। तो क्वेश्चन यहीं से होगा कि एच प्लस आयंस के कारण ही प्रॉपर्टीज क्या होती है, acidic. Repeat the same activity uses alkali, alkali जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, मतलब हमें Base के साथ में भी इनको क्या करना है, रिपीट करना है। और उसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको ऑब्जर्व करेंगे क्या बेसिक के अंदर इलेक्ट्रिसिटी पास होती है नहीं होती है। What will happen, what happens to acid और base in a water solution. ठीक है, एसिड और Base के साथ में वाटर सॉल्यूशन में क्या होता है, अब ये देखेंगे। Do acid produce ions only in aqueous solution, let us test. क्या जो है एक्वस सॉल्यूशन, एक्वस मतलब लिक्विड सॉल्यूशन के अंदर ही क्या, अ, करते हैं, कंडक्ट करते हैं, दूसरे में भी, मतलब दूसरे वाले सॉल्यूशन में भी करते हैं। अब देखते हैं। Take about 1 gram of sodium chloride. Sodium chloride क्या होता है, Base होता है। ठीक है, ड्राई टेस्ट ट्यूब ले ली, सेटअप अपरेटस, उसमें क्या कर, अपरेटस को सेट कर दिया। H two S O four को क्या किया, ऐड किया टेस्ट ट्यूब में। आप ऑब्जर्व करना, is there is a gas coming out of delivery tube, क्या यहाँ से कोई गैस जो है इवॉल्व हो रही है। टेस्ट द गैस इवॉल्व, अगर उसमें से हो रही है तो उस गैस का जो है टेस्ट करना है कि इसमें ड्राई या वेट लिटमस पेपर पे। In which case do the litmus paper change the colour, जो है लिटमस पेपर कलर जो है कब चेंज करेगा। आप उस लिटमस पेपर को जैसे ही उसमें से गैस इवॉल्व होगी तो आप लिटमस पेपर को उसके पास में ले आओगे तो देखना कि लिटमस पेपर का कलर जो है चेंज हो रहा है नहीं हो रहा है। ब्लू लिटमस पेपर लिया हुआ है इसमें एक्टिविटी में। On the basis of the above activity what do you infer about the acidic character of the dry H C L gas और एच सी एल सॉल्यूशन। इन दोनों के बारे में बताना है कि ड्राई एच सी एल गैस या एच सी एल सॉल्यूशन, इन दोनों में से इनकी प्रॉपर्टी एसिडिक कौन सी है।
अब देखो ये टीचर्स के लिए नोट दिया हुआ है कि जब भी कभी इसमें करो, if the climate is very humid you will have to pass the gas produce through a guard tube. ठीक है, हमें अगर ह्यूमिड वेदर है तो हमें ड्राइंग ड्राइंग ट्यूब जो है वो रखनी पड़ेगी, ट्यूब को पहले हमें ड्राई करना पड़ेगा तभी ये टेस्ट जो है कंडक्ट हो पाएगा। This experiment suggest that the hydrogen ions in H C L, H C L क्या है, acidic in nature, are produce in the presence of water. ठीक है, हाइड्रोजन आयंस किसमें हुए, इसमें H plus और सी एल माइनस क्या हो गए, दोनों अलग हो गए। ठीक है, in from the separation of H plus ions from H C L molecules can not occur in the absence of water. जो एक्वस सॉल्यूशन अगर नहीं होगा तो इसमें से जो है सेपरेट नहीं हो पाएँगे H plus ion. Hydrogen ions can not exist alone. Hydrogen ions जो है वो एग्जिट अलग, अल, अकेले एग्जिस्ट नहीं करते हैं, but they exist after combining with water molecules. लेकिन अगर हम उनको किसके साथ में जोड़ दें, वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ में जोड़ दें, तब वो क्या करेंगे, एग्जिस्ट करेंगे। क्वेश्चन यहाँ से फॉर्म होगा कि ड्राई एच सी एल वाला और एच सी एल सॉल्यूशन वाला किसके अंदर एसिडिक नेचर है, तो हमें पता चल गया एच सी एल सॉल्यूशन वाला क्या था, एसिडिक नेचर है। ड्राई एच सी एल गैस जो है जिसमें वाटर की आ, कमी है तो वो क्या नहीं करेगा, एग्जिस्ट नहीं करेगा, इसके अंदर एच प्लस आयन एग्जिस्ट नहीं करेंगे। क्वेश्चन यहाँ से आएगा। ठीक है, we have seen that acids give H three O plus और एच प्लस आयंस इन वाटर। ठीक है, let us see what happens when a base is dissolved in water. अब हमने देख लिया कि एसिड है तो वो किसमें क्या होता है, एच प्लस आयंस होता है और सॉल्यूशन कैसा होना चाहिए, एक्वस सॉल्यूशन होना चाहिए। ठीक है, लेकिन अब Base के साथ में हम करेंगे, वाटर के साथ डिसॉल्व करेंगे तो क्या होगा, देखो एन ए ओ एच क्या होता है, Base होता है, साथ में क्या कर दिया, वाटर ऐड कर दिया, तो एन ए प्लस अलग हो गया और ओ एच अलग हो गया। अब देखो ऐसे ही potassium hydroxide K plus O H minus, ऐसे ही magnesium hydroxide M G two plus और two H two O H minus, ठीक है, ये अलग हो गए। Base जनरेट, Base में देखो क्या हुआ है, वहाँ पर हमारे पास में एच प्लस आता था, लेकिन यहाँ पर क्या है, ओ एच माइनस। तो हमें पता चल गया कि एसिडिक में क्या होता है, एच प्लस आयंस होते हैं और बेसिक नेचर में कौन से होते हैं, ओ एच माइनस होते हैं। Base which are soluble in water, वो Base जो वाटर के अंदर सॉल्युबल होते हैं उनको अल्कलीज वो अल्कली बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन जो है फॉर्म होगा। All bases do not dissolve in water, सारे Base जो है वो पानी के अंदर घुलते नहीं है। And alkali is a base, alkali एक वो Base होता है जो किसके अंदर होता है, पानी के अंदर घुल जाता है। They are soapy to touch, ठीक है, मतलब वो झाग झाग से होते हैं, उनके अंदर थोड़ा सा कड़वा होता है, कॉरोजिव होता है, जंग लगने टाइप का होता है। नेवर टेस्ट और touch them as they may cause harm, उसको वो हमें हार्म कर सकते हैं। Which of the base in the table 2.1 are alkalis, इनमें से बताना है कौन जो है अल्कलीज है। Now as we have identified that all acid generate H plus ions, हमने ये पढ़ा है एच प्लस आयंस किसके अंदर होते हैं, सभी एसिड्स के अंदर, और वो भी किसमें, एक्वस में। हमने देखा था ना ड्राई वाला, ड्राई एच सी एल गैस और एक्वस एच सी एल सॉल्यूशन, तो हमने ये देखा है, देखो एक्वस का मतलब ये लगाया कि एच प्लस आयंस किसमें होंगे, जब एक्वियस सॉल्यूशन होगा तभी जनरेट होगा। और base generate O H minus aqueous solution में। We can view the neutralization reaction as follows. इसका मतलब क्या है, जब एसिड और बेस दोनों क्या करेंगे, दोनों रिएक्ट करेंगे तो क्या बनाएँगे, सोल्ट प्लस में वाटर। अब एसिड और बेस की रिएक्शन दिखा रखी है, ठीक है, तो यहाँ पे H plus और OH माइनस दोनों ने क्या जब रिएक्शन किया तो क्या बना, H2O, ठीक है, और साथ में कुछ एक सॉल्ट बन गया। तो इसका मतलब इस रिएक्शन को हम क्या बोलेंगे, this is known as a neutralization reaction. Let us see what is involve when water is mixed with an acid और बेस। अब हम देखते हैं कि क्या होगा। अब नेक्स्ट एक्टिविटी है, वार्निंग साइन दिया हुआ है, कंटेनर जो है कंटेनिंग कंसनट्रेटेड एसिड और बेस जो है अगर हम कभी भी लेंगे तो हमें उससे थोड़ा सा अलर्ट होना चाहिए, क्योंकि जो कंसनट्रेटेड है वो हमें जला सकते हैं। अब take 10 M L water in beaker, उसमें कुछ ड्रॉप्स किसी डालेंगे concentrated H two S O four and swirl the beaker slowly, उसको थोड़ी धीरे धीरे क्या करना है, हिलाना है। Touch the base of the beaker, beaker के बेस पे क्या करना है, टच करना है। Is there is change in temperature, is an exothermic और एंडोथर्मिक, ये बताना है। देखो हम चैप्टर नंबर 1 में पहले ऑलरेडी पढ़ चुके हैं एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक के बारे में। एक्सो का मतलब होता है बाहर निकलना, हीट का बाहर की तरफ इवॉल्व होना। एंडो का मतलब होता है अंदर की तरफ जाना। जब आप कभी भी ये वाला टेस्ट करोगे तो आप देखोगे कि वो ना गर्म हो जाता है, ठीक है, हमें अलर्ट है, अगर हम ज़्यादा डाल भी देंगे तो टेस्ट ट्यूब क्या हो जाएगी, टूट जाएगी। तो इसलिए हमें पहले से क्या दी हुई है, वार्निंग दी हुई है। और कभी भी हमें क्या नहीं करना चाहिए, हमें एसिड के अंदर कभी भी वाटर नहीं डालना चाहिए, हमें वाटर के अंदर थोड़ा थोड़ा क्या करना चाहिए, Acid डालना चाहिए, वरना कभी भी ब्रेक हो सकती है। The process of dissolving an acid और base in water is a highly exothermic one, ठीक है। देखो अभी बताया ना एक्सोथर्मिक, हीट का निकलना। Care must be taken while mixing concentrated nitric acid और सल्फ्यूरिक एसिड विद वाटर, हमें ध्यान रखना पड़ेगा। The acid must always be added slowly to water, acid जो है पानी के अंदर धीरे धीरे ऐड करना है और उसको धीरे धीरे मतलब कांस्टेंट उसको लगातार हिलाता हिलाते भी रहना है। If water is added to है, अगर हम पानी ऐड करते हैं किसके अंदर, किसी कंसनट्रेटेड एसिड के अंदर, हीट जो है एकदम से बाहर निकल जाएगी और वो जो टेस्ट ट्यूब है वो, अ, टूट जाएगी, ठीक है, ब्रेक हो जाएगी। Generate may cause the mixture to splash out and cause burns, और वहाँ पर आग लग जाएगी। तो इसलिए हमें अलर्ट रहना है जब भी हम ये टेस्ट करें। The glass container may also break due to the excessive local heating, ठीक है, ज़्यादा हीट के कारण वो टूट सकता है। Look out for the warning sign, देखो ये वार्निंग साइन दिया हुआ है, इसके ऊपर आपको एक बार ध्यान देना है। On the can of, uh, concentrated H two S O four and on the bottle of sodium hydroxide pellets, ये यहाँ पर वार्निंग साइन जो है वहाँ पे लिखा होना चाहिए। अगर आप वैसे लिखा होगा लैब में बट नहीं है तो आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना है। मिक्सिंग एन एसिड और base with water result in decrease in the concentration of ions. यहाँ से क्वेश्चन फॉर्म होगा, कि अगर हम Acid और Base को पानी के साथ में मिलाते हैं तो क्या होगा, इंक्रीज होगी कंसंट्रेशन आयंस की या डिक्रीज होगी, ठीक है। तो result in decrease in the concentration of ions H three O S plus, H three O plus और O H minus per unit volume. Such a process is called dilution, ठीक है। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, डाइल्यूशन। एंड द Acid और the Base is said to be diluted. जो प्रोसेस है वो डाइल्यूशन कराएगी और जो इसमें Acid और Base है वो क्या कहलाएँगे, डाइल्यूटेड। तो क्वेश्चन यहाँ से फॉर्म होगा, अगर Acid और Base को वाटर के साथ में मिक्स कर रहे हैं तो उनकी जो कंसंट्रेशन है वो इंक्रीज होगी या डिक्रीज, यहाँ से क्वेश्चन पक्का फॉर्म होगा। नेक्स्ट है how strong are Acid और Base सॉल्यूशन। जो Acid और Base सॉल्यूशन वो कितने स्ट्रॉन्ग होते हैं। We know how Acid and Base indicators can be use to distinguish between an Acid and a Base, ठीक है। हम जानते हैं Acid Base indicators जो है वो यूज किए जाते हैं किसके लिए, इंडिकेटर के लिए। We have also learn in the previous section about dilution and decrease in concentration. हमने अभी डाइल्यूशन के बारे में और कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज के बारे में अभी अभी पढ़ा है। Can we quantitatively find the amount of these ion present in a solution? Can we जज how strong a given Acid और Base? क्या हम जज कर सकते हैं कितना Acid स्ट्रॉन्ग और है या नहीं? We can do this by making use of a universal indicator. हम किससे करेंगे, यूनिवर्सल इंडिकेटर से, which is a mixture of several indicators. तो आपसे क्वेश्चन फॉर्म होगा कि what is universal indicator, तो आप क्या बताओगे, universal indicator is a mixture of several indicators. The universal indicator shows different colours at different concentration. अलग अलग कंसंट्रेशन पे उसमें कलर्स जो हैं अलग अलग होंगे H plus ions के सॉल्यूशन में, ठीक है। देखो यूनिवर्सल इंडिकेटर वो इंडिकेटर होता है जिसमें काफ़ी सारे इंडिकेटर क्या होते हैं, मिक्स होते हैं, और इसमें उसमें अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर्स वो अलग अलग कंसंट्रेशन पे अलग अलग कलर को भी शो करता है ऑफ हाई H plus ions में, ठीक है, सॉल्यूशन में। A scale of measuring H plus ion concentration is called pH scale, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, pH scale. P is for potence यानी कि potential power. On the pH scale we can measure pH generally from O 0 to 14. 0 is very acidic and 14 is very alkaline. pH should be thought of simply as a number which indicates the acid or basic of a nature of a solution, ठीक है। इससे हम क्या पता लगा सकते हैं कि whether, uh, solution is acidic or basic in nature. Higher the hydronium ions concentration, lower is the pH. जिसमें जितने H plus ions होंगे उसकी pH value उतनी ही कम होगी, ठीक है। जैसे सपोज करो, देखो यहाँ पर है the pH of a the pH of a nutrition neutral solution is 7, ठीक है। जो न्यूट्रल होता है उसका जो पीएच वैल्यू क्या होती है, 7 होती है। It means it is neither it is neither acidic nor basic. Value less than 7 on the pH scale represent an acidic solution, ठीक है। देखो 7 से इधर की तरफ जा रही है तो एसिडिक है, और इधर की तरफ जा तो बेसिक है। अभी हमने पढ़ा कि देखो वैल्यू जो है H plus ions की कहाँ हो रही है, इधर की तरफ इंक्रीज हो रही है। तो और इसकी जो पीएच वैल्यू कितनी हो रही है, सेवन से six five three two one zero, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, मोर एसिडिक होता जा रहा है। तो क्वेश्चन यहाँ से फॉर्म होगा, अगर increase in H plus ions है तो whether solution is more acidic और लेस एसिडिक, तो you will see more acidic in nature. Next है, अब देखो जो ये वाले दे रखे हैं सॉल्यूशन, इनको हमें क्या करना है, इनका कलर बताना है और इसकी अप्रोक्सीमेटली और नेचर ऑफ सब्सटेंस। तो ये हमें एक्टिविटी जो है अपने आप करनी है। अब देखो जो ये पीएच वाला ये है पेपर, अब यहाँ से क्वेश्चन फॉर्म होता है ब्लड, प्योर वाटर और ब्लड का पीएच कितना होता है, सेवन पॉइंट फोर होता है। जो हम यहाँ पे जो ये, ये, ये वाली जो चीज़ें होती है ना, हम इनको देखते नहीं हैं, हम क्वेश्चंस के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हैं, हम डायग्राम्स को नहीं देखते, और जो क्वेश्चंस हैं हमारे डायग्राम से ही बनते हैं, ठीक है। सेवन पॉइंट फोर किसकी है, ब्लड की या प्योर वाटर की। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की कितनी होती है, टेन होती है, क्योंकि बेसिक इन नेचर है। और सो इसकी सोडियम हाइड्रोक्साइड एन ए ओ एच की कितनी होती है, फोर्टीन होती है। लेमन जूस की टू पॉइंट टू होती है। गैस्ट्रिक जूस की वन पॉइंट टू जो हमारे बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है एच सी एल, उसकी वन पॉइंट टू। तो जो ये वाली, जो पी एच वैल्यू है ये हमें सारी याद होनी चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन जो है यहीं से आएँगे, एनसीईआरटी से बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। तो आपसे पीएच वैल्यू पूछी जाएगी तो वो इन्हीं की वैल्यू पूछी जाएगी। नेक्स्ट है the strength of acid and base depends on the number of H plus ions, ठीक है। H plus ions के ऊपर डिपेंड करती है और O H minus ions produce respectively. अभी हमने ये देखा ही है कि H plus ions ज़्यादा होंगे तो वो that is more acidic, और ओ एच माइनस ज़्यादा होंगे तो that is more basic. If we take H C L and acetic acid of same concentration, हम क्या करेंगे, एच सी एल और एसिटिक Acid दोनों को सेम कॉन्सेंट्रेशन कर लेंगे और say one molar, then this produce different amount of hydrogen ions. अगर हमने सेम कॉन्सेंट्रेशन के लिए और इनमें क्या है, जो H plus ions की जो अमाउंट है वो क्या है, डिफरेंट है, तो this is known as one molar. One molar का मतलब क्या होता है, the concentration of H plus ions. Acids that give rise to more H plus ions are said to be strong acids and acids that have less plus H plus ions are said to be weak acid. Can you now say that what weak and strong bases are? Importance of pH in our daily life. ठीक है, अब ये हमारी इम्पोर्टेंस है हमारी डेली लाइफ में पीएच वैल्यू की। उसके बाद में हमारा जो केमिकल फॉर्मूला वाला ये रह जाएगा। चलो ये वाला टॉपिक और कंप्लीट कर लेते हैं हम, फिर केमिकल फॉर्मूला जो है नेक्स्ट क्लास में करेंगे।
यहाँ से importance of pH in everyday life और plants and animals pH sensitive, क्या ये सेंसिटिव होता है? Our body works within pH range of seven to zero seven point eight. यहाँ से क्वेश्चन फॉर्म होगा, हमारी बॉडी जो वर्क है किस रेंज में करती है? सेवन से सेवन पॉइंट एट में। Living organism can survive only in narrow range of pH change. When pH of rain water is less than five point six it is called acidic rain. ये भी क्वेश्चन फॉर्म होगा, यहाँ से पीएच पूछ सकते हैं। When acid rain flows into the rivers it lower the pH of the river water. अगर देखो जिसकी जो वो, अ, Acid rain water जो है रिवर के अंदर फ्लो होना शुरू हो जाएगा तो जिसमें एक्वेटिक लाइफ है वो क्या हो जाएगी, डिस्टर्ब हो जाएगी और डिफिकल्ट हो जाएगी। Acid in our planets, जो हमारे प्लैनेट्स है उसके अंदर जो एटमोसफियर है, Venus is made up of thick white and yellowish clouds, ठीक है, वाइट और येलोइश क्लाउड से बना हुआ है of sulphuric acid. Do you think life can exist in this planet? क्या इसके अंदर, इस प्लैनेट के अंदर, अ, लाइफ से, अ, हो सकती है, पॉसिबल है? क्योंकि देखो हमने क्या पढ़ा है कि हमारी जो बॉडी रेंज है वो कितनी है, seven point zero to seven point eight, और this is H two S O four, it means it is, uh, below to seven, तो we can not survive in this range. What is the pH of the soil in your backyard? Plants require है, देखो plants require है pH range of their healthy growth. Plants को जो है पीएच जो है रिक्वायर होती है उनकी हेल्थी ग्रोथ के लिए। To find out the pH required for the healthy growth of a planet plant, you can collect the soil from various places. आप जो है अलग-अलग प्लेस से जो है सॉइल को कलेक्ट करके लेकर आओ और फिर उसके बाद उसकी जो है पीएच वैल्यू को चेक करो। It will be differ, क्योंकि देखो अगर हम जहाँ पर हम एसिडिक रेंज ज़्यादा है तो वहाँ की पीएच वैल्यू जो है सॉइल की वो भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो ये डिपेंड करता है, ये एक्टिविटी हमें करनी है। pH in our digestive system, हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है it is very interesting to note that our stomach produce HCl। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि हमारी बॉडी के अंदर जो हमारा स्टमक है वो क्या करता है, Acid को प्रोड्यूस करता है, HCl को। यहाँ से क्वेश्चन फॉर्म होगा। It help in the digestion of food, किसकी हेल्प करता है, डाइजेशन की करता है, without harming the stomach, stomach को हार्म किए बिना। During indigestion to the stomach produce too much acid. इसका मतलब देखो इसकी जो रेंज थी वो कितनी थी हमारी, वन पॉइंट टू थी। इसका मतलब अगर इससे भी, अ, कम में चली गई तो हमें क्या हो जाती है, एसिडिटी हो जाती है, पेन होता है, इरिटेशन होती है। इस पेन को, अ, गेट रिड करने के लिए people use bases called antacids. क्या बोलते हैं उनको, एंटासिड्स बोलते हैं। ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट होगा यहाँ से। One such remedy must have been suggested by you at the beginning of the chapter. These antacids neutralize excess acids. ठीक है, ज़्यादा एसिड्स को क्या कर देते हैं, एक्सेस एसिड्स को हटा देते हैं। Milk of magnesia is a mild base, is often used for purpose, this purpose. pH change as a cause of tooth decay. जो हमारे दांत जो सड़ जाते हैं वो भी किसके कारण है, जो हमारे माउथ की जो पीएच है वो कितनी हो जाती है, लेस देन फाइव पॉइंट फाइव। जो हमारा इनेमल है मेड ऑफ किससे बना होता है, कैल्शियम फॉस्फेट से बना होता है, जो सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है हमारी बॉडी के अंदर और जो पानी के अंदर नहीं घुलता है। बट it is corrode, लेकिन इस पर जंग लग जाता है when the pH of the mouth is below five point five. जब हमारे माउथ की जो पीएच कितनी है फाइव पॉइंट फाइव से कम चली जाती है, क्योंकि बैक्टीरिया जो है उस टाइम पे हमारे माउथ में प्रेजेंट हो जाते हैं और वो क्या प्रोड्यूस करते हैं, Acid.
By degradation of sugar जो है हम खाते हैं, या फिर हम फ़ूड पार्टिकल्स खाते हैं जो हमारे माउथ के अंदर रहते हैं, तो उससे। The best way to prevent this is to clean the mouth after eating food. हमें क्या करना चाहिए, खाना खाने के बाद अपने माउथ को क्लीन करना चाहिए। यूजिंग टूथपेस्ट, हमें जब टूथपेस्ट करते हैं तो टूथपेस्ट का नेचर कैसा होता है, बेसिक होता है, जो क्या करता है, टीथ को क्लीन करने में हेल्प करता है, न्यूट्रलाइज करता है और क्या बनाता है, प्रिवेंट करता है हमें टूथ डिके से। Self defence by animals and plants through a chemical warfare. Have you ever been stung by honey bee? कभी आपने हनी कभी आपको हनी बी ने काटा होगा। बी क्या करती है, स्टिंग करती है leaves and acid which cause pain and irritation. Use of a mild base, फिर अगर हमें बी ने हमें काट लिया, हनी बी ने, तो हम क्या करते हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा बेस, क्योंकि वो मिथेनॉइक एसिड्स होता है उसके अंदर, तो वो क्या करते हैं, हम उसके ऊपर क्या करना चाहिए, बेकिंग सोडा लगा लेना चाहिए हम, या फिर हमें टूथपेस्ट वगैरह लगा लेनी चाहिए। Stinging hair of the nettle leaves inject methanoic acid cause burning pain. देखो जो उसके नेटल लीव्स होते हैं उसके अंदर क्या होता है, मिथेनॉइक एसिड, जिसकी वजह से क्या होता है, बर्निंग पेन हमें होना शुरू हो जाता है। Nature provide neutralization option. Nettle जो है इज़ अ हर्बेसियस प्लांट। ये नेटल क्या है, एक हर्बेशियस प्लांट है which grows in the wild. Wild कहाँ होता है, it leaves have stinging hair which cause painful stings when touched accidentally. अगर हम गलती से हम इसको टच कर देंगे तो हमें पेन होना शुरू हो जाएगा, क्यों? क्योंकि इसके अंदर क्या है, मिथेनॉइक एसिड है। A traditional remedy is rubbing the area with the leaf of the dock plant which often grows beside the nettle in the wild. ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, एक डॉग प्लांट भी होता है। Can you guess the nature of the dock plant? So next time you know that to look out for if you accidentally touch a nettle plant while trekking. Are you aware of any other effective traditional remedies for this stings? अगर आपको कभी एक्सीडेंटली, अगर कभी आप नेटल प्लांट को टच कर लो या फिर आपको हनी बी ने कट कर बाइट कर लिया, तो हमें क्या होना चाहिए, हमें इसके बारे में अवेयर रहना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए। ठीक है, तो देखो वाइल्ड में अगर वहाँ पर नेटल प्लांट है तो वहाँ पर कौन सा डॉग प्लांट भी है। तो सम अब देखो यहाँ पर है नेचुरल रिसोर्स और एसिड। विनेगर में कौन सा होता है, एसिडिक एसिड होता है। ऑरेंज में सिट्रिक होता है, जो भी खट्टी चीज़ होती है उसमें सिट्रिक एसिड पाया जाता है। टमेरिंड टार्ट्रिक, ठीक है, हल्दी में टार्ट्रिक होता है। टमाटो में ऑक्सैलिक एसिड होता है। सॉर मिल्क में लैक्टिक एसिड होता है। लेमन में सिट्रिक एसिड होता है। एंट में स्टिंग में मिथेनॉइक और नेटल स्टिंग में भी मिथेनॉइक एसिड। तो यहाँ से भी क्वेश्चन जो है हमारा फॉर्म होगा इससे, इस टेबल से भी। हमें जो है मोर फोकस अपने टेबल्स, डायग्राम्स और एक्टिविटीज़ पर देना है, क्योंकि क्वेश्चन जो है यहीं से फॉर्म होते हैं। अब है मोर अबाउट सॉल्ट्स। अब देखो ये कुछ सॉल्ट्स हैं, इनमें फॉर्मूला वगैरह हमें करने होंगे। ये देखो दांडी मार्च यात्रा जब महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी, उसमें नमक आंदोलन जिसको बोला गया था। अब ये वाला है। नेक्स्ट हमारा ब्लीचिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर, हम ये एक क्लास में और करके इसको फिनिश कर देंगे। बस फिर हमारे ये यही टॉपिक हमारा रहता है। अब नेक्स्ट क्लास में हम इसको कंप्लीट करते हैं।